अच्छा आप जिस आपने कहा मेरे कहले 78 की बात है कि ऐसी लागी लगन कंपोज हुआ और आप जितनी जानकारी मुझे है कि उसको कंपोज करने में आपको बहुत समय नहीं लगा क्योंकि कि किसी नहीं लाकर आपको आप वो लाइन दी और आपने कई बार उस लाइन को खाना खाते खाते हुआ था कैसे अमेरिका में न्यूजर्सी में मैं एक अपने दोस्त की आमेरा खाना खाना खा रहा था उनकी वाइफ तो लगाना भी गाती है तो जब मैं खा रहा था खाना तो मेरी आदे तो मैं हाद से खाता हूं दाल उड़ी सब्जी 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 इसी लागी लगन, मीरा हो गई मगन, इंदरा देवी का लिखा हुआ, पूना में रहती थी, हरे किश्म की फॉल्वर, तो बस वो मैं अटक गया, खाना मैंने जल्ली से खतम किया, और वो बीस पच्चिस वार पढ़ लिया मैंने, फिर उनको किताब दे दी, जब खाना खतम क्योंकि कभी जब कोई अपनी कविता लिखता है, तो गुन-गुना की लिखता है, उसकी जो धुन है, उसको पकड़ना है, उसके वाइबरेशन तक अगर हम पहुँच गए, तो गाना अमर हो जाएगा, जैसे मैया मुरी मैनी माखन खायो, वो सूर्दार जी ने यही धुन में सोच के लिखा होगा, ठुमकी चलजर रामचन, तुलसिदार जी ने यही सोच के लिखा होगा, ऐसी लागी लगन इंदरा देवे में लिखा होगा, यही धुन होनी चाहिए, ऐसे गुन-गुना के, तो उसको अगर पकड़ लिया, पायो जी मैने, उन लिखते समय मीरा वाई ने सोचा होगे, ऐसे धुनों नीचाहिए, बस, वहाँ तक पहुचना है, तो वो कैसे पहुच पाएंगे, पवितरता से, अध्यात्म से, अपनी लगन से, अपनी एकागरता से, तो अगर आप पूरी तरह उसमें इन्वाउल हैं, तो मीरा वाई खुद आ के बताने ह यह धुन है, क्या भाद? तोलसी जाजी आ जाएंगे, कि बेटा, इस धुन रगा दो, यह मेरी यह धुन थी, हम उस धुन को पगड़ लेते हैं, और मैंने सुना है, आप तो एक बार अपने पिता जी के साथ कारिकरम कर रहे थे, और आप पीछे बैठे थे, हनुमान जी का कोई भजन चल रहा था, और आपकी आँखों से सिर्फ आंसु बह रहे थे, हम गाई नहीं पाए, तो कि हर्मान जी हमारे साथ बैठे हुए थे, ऐसा लगा? हाँ, मुझे लगा मेरे साथ बैठे, तो मैं गाउं कैसे, पिता जी गा रहे हैं, वो मेरे साथ बैठे सुन रहे ह और जब प्रोगाम खतम हुआ, तो मेरे पिता जी ने का, क्या हुआ, आवाज ही नहीं निकली, मैं निकलती कैसे, यहां तो बैठे हुए थे, कि कब की बात होगी? ये, तब मैं मुश्किल से साथ-ाथ साल का था, तो 1970, 1960. और कभी फिर ऐसा वाक्या हुआ आपके जीवन में जब लगा हूँ कि कोई ऐसी काया बगल में है? आज भी होता है. आज भी होता है कि मैं मन्च पे ही होता हूँ कि गा रहा हूँ, और मुझे लगता है मैं ब्लैंक होगे का दिकते हैं. कोई है जो गवारा है. प्रोग्राम से पहले मेरे मिजीशन मुझे कहते हैं, अनु जी कहा है कि अगला ठीक नहीं लगा रहा है तो मैं बैठे में तो हमने कभ गाया है कोई गमाता है इसी लए है आपने देखा हो गा हमेशा कि मैं गाना शुरू करने से फेर उपर देखता हूं आ रहे हो क्या अभी पहुँचे नहीं तमने गाना शुरू करता हूँ क्योंकि मुझे उसकी शक्ति से ही मिलता है नहीं तो आप सोचिए जरा तीन घंटा हर तरह की पब्लिक सामने वैठी भाजन कैसे सुन सकते है और वावा कर रहे हैं डांस कर रहे हैं, मज़े ले ले लिए कैसे संभव है ये तभी संभव है जब वहाँ ईश्वर की मौदूदी है तो इस पे एक शरार्ती सवाल ये भी बनता ही क्या कभी ऐसा भी हुआ कि ईश्वर ना है हो और गरबड़ों कोई हो कोई अपना संभी लोगों के सामने प्रस्तुत करा रहे हैं तो हो गई है अच्छा बात थोड़ी आगे निकल गई लेकिन ऐसी लागी लगन तो मतलब अगर रिक्वेस्ट ना दो हो तो ऐसी लागी लगन ये मैं करीब चार अजार बागा चुका हूँ मुझे पता है और इसका किस्सा भी मैं भी आपके कुछूँगा मीरा हुगई मगन वो तो गली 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 हरी गुन गाने लगी मेहलों में पली बनके जूगन चली मीरा रानी दिवानी कहाने लगी ऐसी लागी लगन मुझे आपने बताया था कि अगर ये ना गाएं तो आयोजक पैसे नहीं देते हैं सच में तो पहले गा देता हूं पहला गाना मेरा यह होता है यह पेमेंट त्यार कर लो तो ऐसा भी होता होगा कि जैसे माल लीजी की कारिक्रम शुरू हुआ और आपने यह गा दिया बीस पच्चिस लोग थोड़ी देरी से आये माल लीजी तो जरूर कहते होंगे कि खतम कर करने से पहले एक बार यह गाहिये दुबारा और दुबाना गाना पड़ता हो आपको कभी-कभी होता है कि कितने लोग लेट आये वो सब देखके उसे साथ उनको सुना जाते क्योंकि हम वहां मंच पर आये हैं संतुष्ट करने उन्हें हम इसलिए थोड़ी आए कि नहीं प पूद में कोई तकलीफ हो भी है हम बीस बार आएंगे हमको बीस बार आने मिले रहा और अगर उनको मिलता है तो शायद हमारा उदेश है यह बाद आने का